बैती हवा सी थी वो, उड़ती पतंग सी थी वो, कहां गई उसे ढूड़ो हमको थी वो सुबह उठाती पंखे का स्विच बंद कराकर सबरदस्ती गर्मी में उठाती थी वो हमको धूल की फिकर सता थी वो बस सबको चूतिया बना कर अलके से टीवी पे कपड़ा घुमा देती वो कहां से आई थी वो, ममी की बेस फ्रेंड थी वो, कहां गई उसे ढूड़ो उसने तुम्हें फोन किया था क्या नहीं लेटर देखे गई है लेटर दिखाओ मेरी प्यारी मेम साब, बड़े साब और छोटे साब ये बोलते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है लेकिन मैं अपसे काम पे नहीं आएगी अपना अपना देख लो और मेरा हिसाब निप्टा दो पीछे नेट बैंकिंग की डीटेल्स लिखी है मेरे मरद के कपड़े इस्तरी करने का धन्दा भी बंद हो गया है I love you मेम साब, आपके साथ वो फर्स्ट फ्लोर वाली का मजाक उड़ाने में मजा आता था लेकिन अब मैं किसके साथ मजा उड़ाएगी मेरी जब भी याद आए आख बंद करके कांता बेन चिलाना आजाएगी कांता बेन मैं आगई मेम साब पर किसी को अपने आसू नहीं दिखाएगी जाड़ थोड़ी चोटी रहगी तुम क्यों जा रही हो मेम साब आप जो मुझे सेलरी देते हो उसमें मेरा घर थोड़ी चलता है तुम बाकी घरों में भी जाके काम करती हो वहां भी तो पैसे मिलती होंगे ये इतनी थोड़ी मिलती है कि अपनी जरूरत पूरी करपव मेरा तीन बच्चे तीन और ट्विन उनके इस्कूल जाने का खर्चा उनकी पाकिट मनी क्या क्या देखना पड़ता है साब और मेरे बड़े वाले बेटे को तो एपल का आइफ़ोन मांगता है कहां से लाके देगी पर किसी को अपने आफू नहीं दिखाएगी जाड़ो तोड़ी छोटी रह गई चांत हो जाओ एलो हां मियम सब में आती है पर आज मैं जाड़ो नहीं मारेगी वह तुम्हारी घर का चाड़ो बहुत चोटा रहता है मैं पलंग साफ करती है तो नीचे से पूरा साफ ही नहीं होता फिर तुम किट किट करती है पहले जाड़ो न साब 10,000 पापा मुझे रकलो आठ दे देना ए तु चुप कर 40,000 की मेरी नौकरी है उसमें से 10 मैं तुमें दी दू ऐसा कैसे करती हो सब याद नी उस दी मेम सब जब बहार गई थी और आप ना रहे थे तो बातरूम में आके मैंने आपको पैंटी दी थी क्या दी थी? तुम आड़ों से चटी आ लेते हो मैंने कपनी चटी हाई रे दादा मैंने अपने हाथों से आपको पैंटी दिया था बालू पे लगाने को दरिंदा है यह आदमी अच्छा पैंटी इन ममी पैंटी इन का शैंपूनी आता हो बहार रखावा है हाँ वो दिया पर किसी को अपने आर्सों नहीं दिखाएगी जाड़ों थोड़ी चोटी रेगी चोटे बाबा तुम कुछ समझाओ न अंठी मैं क्या बोलूं आइसा कैसा करते चोटे बाबा मैं तुमारे लेकी इतना तकलीफ उठाई जब हार सुबह जाड़ों लगाने को तुमारे कमर मैं आती था जाड़ों जब मेन पे चिपक जाती थी मैं कुल बोली वो तो दही गaci गिर जादा था जा रहे जा तीन बच्चे हो गया मेरे कहा क्या चिपकता सभ जयानती में चैजा नत में पिलाते हो अपनी सगी बीवी को पानी तक नहीं पूछते हैं वह गिर जाती तो उसको चोड लग जाती है और तुम मैं पैसे नहीं बढ़ा रहा है वावा साब, मैं आपका इतना चड्डी उतारा इतना कपडे उतारा, सबूरा दो किसी को अपने आसु नहीं दिखाए इचारे थोड़ी खोटी रहेगे आप स्पा जाते हो आप से जाएगी अच्छे वाले में पाईने जब मेरा मरत का पड़े इस्तरी करता था तो उसके कोईले के फट्टे के नीचे में लेड जाती थी तो आहाँ, कैसा गर्म लगता था आप भी कभी आना साफ, साथ में लेटेंगे अब थोड़ी ना इस्तरी करता है वो धक तेरी की भूल गई, जाड़ी थोड़ी छोटी रह गई इस्तरी करता तो इसके साथ लेड जाते तुम जाओ कांता बेन, तुम जाओ थेंक्य साब, थेंक्यू जाओ या अब कांसे में रोज काम प्याएगी पर किसी को अपने आसू नहीं दिखायेगी जाड़ी थोड़ी छोटी रह गई आज कल की काम वालियों के भी कितने नखरे हो गएं बेटा चाय पीएगा तु, तुम चाय प्योगी, मुझे ओफिस भी जाना है उसके साथ लेट होगे सोच रहा हूं, अज लेट जाँ दरिंदा अरे ओफिस लेट जाने की बात कर रहा हूं हाँ, तु कैसी बाते कर रही है आए, दरिंदा, दर इंदा आओ, द तुम ची तो जैसे असरा ओर में आवा, सारा, सारा कैसी बाते करती है, सुबजब तो मूड का ओफ कर दिया आए, काम वाली पे दिल आजया, काम वाली पे